नमस्कार, जय जोहार साथियों, आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ Tak, मैं हूं आपके साथ पूजा शर्मा। साय सरकार की मुश्किलें जो हैं वो कम होने का नाम ही नहीं ले रही। लगातार एक के बाद एक हो रही घटनाओं ने न सिर्फ साय सरकार की टेंशन बढ़ाई, बल्कि अब साय सरकार के सामने एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई जैसी स्थिति निर्मित हो गई है। बता दें कि बलौदा बाजार हिंसा को लेकर अब भी राजनीति बदस्तूर जारी है। इस मामले में कहीं पर भी राहत मिलती सरकार को नजर नहीं आ रही है और लगातार एक के बाद एक बलौदा बाजार हिंसा को लेकर नए नए खुलासों ने छत्तीसगढ़ की राजनीति में भी खलबली मचा दी है। अब ये जो एक मामला था ये तो पहले से ही साय सरकार को घेरने के लिए काफी था, लेकिन अब दूसरी बड़ी घटना Mob Lynching की घटित हो जाती है आरंग में, जिसमें बीते दिनों जो मुस्लिम संगठन है उन्होंने बड़ा आंदोलन करते हुए साय सरकार को एक हफ्ते का अल्टीमेटम दिया। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि अगर इस पूरे मामले को लेकर जो आरोपी है उनकी गिरफ्तारी नहीं होती है तो हम उग्र आंदोलन करेंगे। इस तरह की चेतावनी उनके लहजे में साफ तौर पर देखने को मिली। अब जब उन्होंने इतना बड़ा आंदोलन किया उसके बाद पुलिस ने इस पूरे मामले में तत्परता दिखाई और लगातार इस मामले को लेकर जो लोग हैं उनकी गिरफ्तारी पुलिस इस पे करने लगी। आरोपी बताकर जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है पुलिस ने उन्हें इस पूरे मामले में आरोपी बताया और गिरफ्तार किया। लेकिन अब एक तरफ से उबरने की कोशिश तो सरकार कर रही थी, लेकिन अब दूसरी तरफ से घिर गई। कैसे? तो Bajrang Dal और विश्व हिंदू परिषद के जो नेता हैं, जो कार्यकर्ता हैं, अब उन्होंने साय सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। गुस्सा जमकर फूट पड़ा है उनका साय सरकार पर और पुलिस प्रशासन पर भी। और कल यानी कि छब्बीस जून को यहाँ पर जो विश्व हिंदू परिषद है और Bajrang Dal के नेता हैं उनका एक बड़ा आंदोलन यहाँ पर होता नजर आया। पूरी तरह से कोतवाली घेरकर यहाँ पर उनके कार्यकर्ता बैठ गए और लगातार जो गिरफ्तार युवक है उनकी रिहाई की मांग करने लगे। उनका कहना है कि यहाँ पर जो गौ सेवक है उन्हें जबरदस्ती अंदर किया जा रहा है। हम लगातार छत्तीसगढ़ में जिस तरह से गौ तस्करी हो रही है उसे रोकने के लिए हम काम कर रहे हैं और उन्हीं गौ सेवकों को यहाँ पर अंदर किया जा रहा है। साय सरकार के खिलाफ काफी तेज तेवर उनके देखने को मिले और कई गंभीर बयानबाजियां भी इस दौरान देखने को मिली। लेकिन ये मामला यही नहीं थमा। अब जो हिंदूवादी संगठन है उनको सा, उनको साथ मिल गया साधु संतों का, यानी कि बड़ी संख्या में जो साधु संत हैं वो भी सड़कों पर उतर आए और जय श्री राम के नारों के साथ आ, हनुमान चालीसा का पाठ करते हुए लगातार उन्होंने सरकार के ऊपर हमला बोला है और इसके साथ ही साथ उन्होंने हम भी गौ सेवक ये एक टैग बनाकर उन्होंने बड़ी संख्या में गिरफ्तारी देने की भी बात कही और गिरफ्तारी देने भी पहुंचे। यानी कहीं ना कहीं अब ये जो Mob Lynching का भी मामला है ये बढ़ता नजर आ रहा है और लगातार व्यापक स्तर पर चाहे वो मुस्लिम संगठन हो चाहे वो हिंदूवादी संगठन हो, दोनों की ओर से ये जो उग्र आंदोलन की चेतावनी सरकार को दी जा रही है, इनके बीच घिर गए हैं साय सरकार। अब कैसे इस पूरे मसले से उभरेंगे ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल आप स्क्रीन पे लगातार देख सकते हैं कि किस तरह यहाँ पर जो साधु संत है वो सड़कों पर लेटे हुए नजर आ रहे हैं, सड़कों पर बैठे हुए नजर आ रहे हैं, भजन पाठ करते नजर आ रहे हैं और इसी के साथ जो कड़ी बयानबाजी, जो तीखी बयानबाजी है वो साय सरकार के खिलाफ यहाँ पर दी जा रही है। इतना ही नहीं, उन्होंने इतना बड़ा, बड़ा आरोप भी साय सरकार पर लगाया। ऐसा माना जाता है कि Bajrang Dal हो या फिर विश्व हिंदू परिषद हो, बीजेपी के साथ इनके संबंध जो है वो थोड़े ज्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर इन लोगों ने ही साय सरकार के खिलाफ गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि एम पी में सरकार की ओर से बड़े निर्णय लिए गए, यू पी में योगी सरकार ने बड़ा फैसला इसमें लिया, लेकिन यहाँ पर जो साय सरकार है और जो पुलिस प्रशासन है वो ठीक से काम नहीं कर रही है। यानी कहीं ना कहीं अब इनके निशाने पर साय सरकार भी आ गए। बहरहाल इस पूरे मसले से निपटने के लिए क्या नया कदम यहां पर सरकार उठाती है ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि जिस तरह से साय सरकार बलौदा बाजार के बाद अब Mob Lynching की घटना से घिर रही है, यहां पर इतना आसान रास्ता नजर नहीं आ रहा है साय सरकार के उबरने का। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही साथियों। ये रिपोर्ट आपको कैसे लगी, ये जानकारी आपको कैसे लगी, कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ ये भी बताएं कि ये जो Mob Lynching की घटना, बलौदा बाजार की जो घटना है, इसको लेकर आपके क्या कुछ राय हैं। क्या जानबूझकर राजनीति में इस तरह से खलबली मचाने, सनसनी मचाने के लिए सोची समझी साजिश के तहत ये इस पूरे मामले को अंजाम दिया जा रहा है, या इसके पीछे का आप कोई और कारण समझ पा रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। और छत्तीसगढ़ से जुड़ी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए छत्तीसगढ़ tak. जय जोहार, नमस्कार।